आज के लेक्चर से हम फ्रंट पार्ट में से अलग अलग कट बनाना सीखेंगे, जैसे कि प्रिंसेस, कटोरी, सब्यसाची, डबल कटोरी, फोर टक्स, थ्री टक्स, उस टाइप का हमें कट बनाना सीखना है। तो आज के लेक्चर से हम सिर्फ और सिर्फ प्रिंसेस कट के बारे में जानेंगे। हमने फ्रंट पार्ट का कटिंग किया, अब यही फ्रंट पार्ट के अकॉर्डिंग आपको सेम टू सेम बीस पीस कटिंग कर लेना है। हम इसी में से ही अलग अलग कट बनाना सिखाएंगे ताकि आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाए कि आप कोई भी कट बना सकते हैं। आपको ये समझना है कि कोई भी ब्लाउज सबसे पहले सिंगल टक्स होता है। आपको ये भी समझना है कि ये फ्रंट पार्ट है और ये बैक पार्ट है, ये दोनों मिला के सबसे पहले कॉलर नेक ब्लाउज कटिंग होता है। अब यहाँ पर हम जो भी प्रिंसेस बनाएंगे तो ये कॉलर नेक के लिए होगा, बन नेक के लिए होगा, डीप नेक के लिए होगा, सबका मेथड सेम ही होता है। क्लोज नेक, कॉलर नेक और डीप नेक या स्लीवलेस बनाना हो तो सब में यहाँ पर शोल्डर से ही प्लस माइनस करना होता है। अब हम यहाँ पर शुरू करते हैं, उसी हिसाब से आपको प्रिंसेस कट बनाना सीखना है। आपके पास Drafting है तो 28 से 44 की साइज़ में यहाँ पर आपने देखा होगा कि प्रिंसेस लाइन भी यहाँ पर ड्रॉ किया हुआ है। अब ये नाप कैसे आया उसको समझते हैं। सबसे पहले एपेक्स का जो गैप है उसको यहाँ पर जो सीधा लाइन किया है, ये एपेक्स पॉइंट से आधा इंच ऊपर आपको एक टिक मार्क कर देना है। अब इसके बाद यहीं से सिर्फ वन पॉइंट एक बाहर की तरह लाइन कर देना है। अब आपको आर्म कर्व स्केल लेना है और यहाँ पर आर्म कर्व स्केल में ये ध्यान देना है कि ये जो ढाई इंच है और ये तीन इंच है, यानी आधा इंच का डिफरेंस पर यहाँ से लेकर अभी जो बाहर वाला मार्क किया है उसको मिलाते हुए आपको आर्म कर्व स्केल को इस प्रकार से रख देना है। अब यहाँ पर आप मार्क करेंगे तो इस प्रकार से ये प्रिंसेस कट बनता है। तो देखिए एक ही सिंगल टक से अब ये प्रिंसेस कट बन जाएगा। अब यहाँ पर कटिंग कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए दोनों हिस्से ये अलग हो गए, तो अब आपको ये प्रिंसेस कट बना हुआ नज़र आ जाएगा। अब ये जो मेन चेस्ट की लाइन है वहाँ पर आपको कट लगा देना है। इस प्रकार से छोटे कट लगा देना है। अब कपड़े पर हमें इसके बाहर की तरफ जितना हम दबाव लेना चाहते हैं zero point two five and one point उतना यहाँ पर मार्जिन रख देना होता है। और वापस इन दोनों को जॉइंट करेंगे तो जैसे ये सिंगल टक्स था वैसे ही इसका लुक आ जाएगा। लेकिन ये भी ध्यान रखें, प्रिंसेस कट सिर्फ एक ही प्रकार से नहीं बनता है। कुछ प्रिंसेस में आर्मोल में टक्स लगाने के बाद उसको कटिंग किया जाता है, लेकिन यहाँ पर हमने जो प्रिंसेस कट किया ये एक बेसिक प्रिंसेस कट है। अब आप देखें यहाँ पर प्रिंसेस कट को इस प्रकार से इसको मिलाऊँ तो यहाँ पर टक्स कम नज़र आएगा, लेकिन यहाँ पर आपको जो अलग अलग दिखता है हकीकत में ये जॉइंट होगा तो आपको पता चलेगा कि ये सिर्फ एक सिंगल टक्स ही था। यानी प्रिंसेस कट, कटोरी या सब्यसाची, डबल कटोरी सभी सिर्फ एक प्रकार के कट होते हैं, उसके लिए स्पेशली अलग अलग कटिंग करने की आवश्यकता नहीं होती है। कहने का मतलब यही है कि हमें फ्रंट पार्ट में से सब कुछ कन्वर्ट करने का सीखना है। जब आप ये कोर्स को कंप्लीट करेंगे तब आपके अंदर एक ऐसा कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आपके सामने कोई भी ब्लाउज आएगा तो आप उसको मना नहीं कर पाएंगे, आप उसको डेफिनेटली बना ही लेंगे। अब पहले बेसिक प्रिंसेस को हम कपड़े पर कटिंग कर लेते हैं ताकि आपके लिए समझने में बहुत आसानी रहे। अब यहाँ पर ये कपड़े पर आपको ये मिडल पार्ट रख देना है। अब जैसे हमने बैक पार्ट में ये पूरा कटिंग किया है, यानी हमें हुक आई आगे की तरफ चाहिए तो यहाँ पर आपको डबल कपड़ा लेना है और सबसे पहले एक कटिंग वाला मार्क करना है और उसके बाद आप जितना दबाव लेना चाहते हैं zero point two five and one point या 0.25 इंच उतना यहाँ पर आपको मार्जिन रख देना है। ज़्यादातर यहाँ पर 0.25 इंच ही दबाव लिया जाता है तो हमें उतना ही मार्किंग करना है। यहाँ पर हमने 0.25 इंच का मार्क किया है। अब यही मिडल पार्ट को आपको इस प्रकार से रख देना है। अभी यहाँ पर जो 0.50 इंच माइनस करना है उसको भी आप साथ साथ में कटिंग कर लीजिए ताकि यहाँ पर समझने में आपको बहुत आसानी रहे। अब यहाँ बाहर की तरफ हमें 0.25 एंड 1 पॉइंट मार्जिन का मार्क कर देना है। आपको भी इसी प्रकार से नापते हुए ही मार्क करना चाहिए। अंदाजे से इसको डायरेक्ट कटिंग नहीं करना चाहिए, क्योंकि अंदाजे से कटिंग करते वक्त अगर एक पॉइंट भी कम ज़्यादा हो गया तो फिटिंग में प्रॉब्लम आ सकता है। इसलिए हमेशा आदत रखें कि कभी भी कहीं भी नापना हो तो अपनी मेजर टेप हाथ में रखते हुए यही नापने की शुरुआत करें।
अब जहाँ पर एपेक्स पॉइंट का मार्क है वहीं पर आपको एक कट लगा देना है और यहीं पर पीछे के पार्ट में भी सही जगह पर मार्क हो इसलिए ट्रेसिंग व्हील से मार्क कर देना है। तो इस प्रकार से देखें तो यहाँ पर ये हुकाई का मार्जिन है और और बाहर की तरफ ये कपड़े पर मार्जिन रखा गया है। इसी प्रकार से आपको प्रैक्टिस करना है। अब यहाँ पर आपको ये लगता है कि अब प्रिंसेस पार्ट को किस तरह से रखा जाए, जैसे ऐसे क्रॉस रखा जाए, कैसे सीधा रखा जाए। जैसे ये लाइनिंग दिया है उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर रख देंगे तो भी चलेगा। तो इसी के अकॉर्डिंग आपको प्रिंसेस पार्ट को रखते हुए यहाँ पर चौक से मार्किंग कर देना है। यहाँ पर एपेक्स पॉइंट का माप है। अब इधर की साइड में 0.25 1 पॉइंट मार्जिन के लिए अलग मार्क करना है। आप जितना भी मार्जिन रखना चाहते हैं रख सकते हैं, आधा इंच तक आप रख सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं रखना चाहिए। वैसे 0.25 1 पॉइंट बहुत अच्छा रहता है ताकि सिलाई करते वक्त इसमें ज़्यादा परेशानी नहीं होती है। अब जितना मार्जिन है वहाँ पर आपको कट लगाना ज़रूरी है। खास करके यहाँ पर साइड का स्टिच मार्क हो वहाँ पर कट लगाना बहुत ज़रूरी है। अब प्रिंसेस पार्ट को यहाँ पर रखिए और देखें ये हमने जो मार्जिन है सिर्फ इधर की तरफ लिया है। तो अब देखिए यहाँ पर आपको ये प्रिंसेस कटिंग नज़र आ रहा है। तो प्रिंसेस कटिंग वाकई में कुछ नहीं है, सिर्फ एक सिंगल टक्स में से ये कन्वर्ट हुआ है। वैसे तो फ्रंट पार्ट कटिंग हो जाने के बाद सारे कट आसान ही है। आपके पास Drafting है, Drafting में 28 से 44 साइज़ का ये जो पेपर कटिंग दिया है उसी के अकॉर्डिंग आपको अलग अलग पेपर में मार्किंग कर लेना है और सभी साइज़ का खुद से प्रैक्टिस करते रहना है। ये प्रिंसेस कट एक बेसिक प्रिंसेस कट है। तो जैसे हमने भी बेसिक प्रिंसेस कटिंग बताया हुआ है उसमें समझाया है कि यहाँ से डेढ़ इंच लेना है, पौने दो इंच लेना है। अब ये कटिंग में ये बिल्कुल भी नहीं आएगा। इसमें एक ही बार इसको कटिंग कर लिया तो ये प्रिंसेस कटिंग हो गया। जो हमने बॉडी मेजर मेन चेस्ट में आधा इंच लूजिंग लगाया है वही जो टोटल नाप हमें चाहिए वो यहाँ पर मिलना ज़रूरी है। यानी बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट ये दोनों मिला के टोटल मेन चेस्ट राउंड होना ज़रूरी है। अब यहाँ पर हम और भी ज़्यादा पफ दे देंगे तो फिर मेन चेस्ट का टोटल राउंड है वो बढ़ जाएगा। तो वो ज़्यादा बढ़ा हुआ मेन चेस्ट राउंड है वो कस्टमर की बॉडी पर फिटिंग आएगा नहीं, यानी मेन चेस्ट के पार्ट पे यहाँ पर क्रीज आ जाएगी। इसलिए आप चाहे बेसिक तरीके से भी कटिंग करें चाहे ये तरीके से कटिंग करें, आपका मेन टारगेट होना चाहिए फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों मिला के हमें जो टोटल मेन चेस्ट राउंड चाहिए वो यहाँ पर मिल जाना चाहिए। और आपको हमेशा ये आदत रखना है जहाँ पर एपेक्स पॉइंट हो वहाँ पर आपको ट्रेसिंग व्हील से प्रेस कर देना है ताकि दूसरे पार्ट पर यहाँ पर मार्किंग हो सके। यानी प्रिंसेस पार्ट को ज्वाइंट करते वक्त यहाँ से ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। अगर इस तरह से ऊपर नीचे होता है तो फिटिंग में प्रॉब्लम आ सकता है। अब यहाँ पर इसको नापे तो जिस प्रकार से यहाँ पर स्टिचिंग किया जाएगा तो यहाँ पर सब कुछ टोटल मिल जाएगा। अब हम इसको स्टिचिंग कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देखें तो इसको ज्वाइंट करने के बाद ये प्रिंसेस कट हो गया। यहाँ पर दोनों पार्ट हमने ज्वाइंट कर दिया है। तो जैसे दिखने में ये प्रिंसेस कट लगता है, लेकिन हकीकत में ये एक सिंगल टक्स ही होता है, क्योंकि यहाँ पर ये जो जॉइंट होता है सिर्फ एक प्रकार का कट बनता है और जो पफ बनता है वो सिंगल टक्स के अकॉर्डिंग बनता है। यानी यहाँ पर अपर चेस्ट का टोटल राउंड, मेन चेस्ट का टोटल राउंड और कमर राउंड का टोटल राउंड सब कुछ मिल जाता है। तो जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये टक्स लगने के बाद यहाँ पर ये पूरा सीधा नहीं हो रहा, पूरा गोल जा रहा है। तो इसका मतलब हमें यहाँ पर भी एक टक्स लगाना होता है। जो हुकाई की साइड में अगर आप टक्स लगाते हैं तो उसका फिटिंग बहुत अच्छा रहता है। तो इसके लिए हम बाद में जानेंगे। पहले यहाँ पर आपको इतना ही प्रैक्टिस करना है जो बेसिक प्रिंसेस है। अब हम आगे समझते हैं, यही बेसिक प्रिंसेस में से प्रिंसेस विथ बेल्ट बनाना सीखते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर जो मार्क किया है वही पेपर आपको लेना है। हमने ये जो फ्रंट पार्ट में मार्किंग किया उसमें यहाँ पर सबसे पहला जो गोलाई वाला शेप है वो अंदर की तरफ है, जो सीधा मार्क किया हुआ था उसके साथ जोड़ा हुआ है। तो जब भी हमें बेल्ट बनाना हो तो हमें बाहर की तरफ का जो ये सीधा मार्क है उसी को फॉलो करना होता है। और यहाँ पर ये सीधा मार्क के बाद जो 0.25 अंदर की तरफ ये सीधा मार्क किया था उसको फॉलो करना होता है। और यहाँ पर जो पहले वाली अंदर की गोलाई है उसी को फॉलो करना होता है। उसके लिए यहाँ पर हमें ये समझना होता है, हमारा नाप हमें यहाँ पर अंडर बस्ट लेंथ के लिए सवा तीन इंच और एक पॉइंट चाहिए था। तो अब यहाँ पर आपको ये गोलाई नापना है। जब भी यहाँ पर प्रिंसेस बेल्ट बनाना हो तब ये गोलाई नाप के ही बनाया जाता है, ताकि अंडर बस्ट लेंथ का नाप जो परफेक्ट हो वही आए। तो सवा तीन इंच और एक पॉइंट यहाँ पर आपको चेक करना होता है। यहाँ पर ये यहीं पर आ रहा है। तो अब हमें यहाँ भी देखना होता है, इसमें जो सवा तीन इंच एक पॉइंट यहाँ पर है, अब हमें अंदर की तरफ देखना है।
इसमें यहाँ पर सिर्फ सवा तीन इंच है, यानी एक पॉइंट इसमें कम है, लेकिन हमें सवा तीन इंच एक पॉइंट चाहिए। तो यहाँ पर नीचे की तरफ आपको एक पॉइंट नीचे मार्किंग कर देना है, ताकि यहाँ पर दोनों पार्ट ज्वाइंट करते वक्त मिल जाए। अब यहाँ पर ये पॉइंट कम आया और ये पॉइंट सही आया, उसकी वजह ये होता है कि यहाँ बाहर की तरफ जो गोलाई किया है वो ज़्यादा होता है और यहाँ पर अंदर की तरफ की गोलाई कम होती है। अब यहाँ की तरफ हमने ये जो गोलाई क्यों दिया है उसको समझने के लिए ये कप्स को कटिंग करना होगा। अब ये कप्स को मिडल से आपको कटिंग कर लेना है। अब यहाँ पर देखें ये कप्स जो है जब जुड़ा हुआ है तब एकदम छोटा दिखता है, लेकिन जैसे ही इसको बिठाएंगे तब ये पूरा फैल जाता है। अब यहाँ पर आपको देखना है कि इधर की तरफ और ये बाहर की तरफ दोनों तरफ एक गोलाई वाला शेप है, यानी ये स्केल को रखते हुए आप समझे तो यहाँ पर आपको साफ-साफ दिखाई देगा कि यहाँ पर भी राउंड शेप है और यहाँ पर भी राउंड शेप है। इसलिए दोनों राउंड शेप जब जॉइंट होता है तब जाके यहाँ पर सही तरीके से पफ बनता है। इसलिए यहाँ पर हमने जो मार्किंग किया है वो एक अच्छा पफ बनाने के लिए किया है। इसी तरह से आपको भी यही पफ बनाना है। अगर इसको सीधा कटिंग किया जाए और ये राउंड उसके साथ जॉइंट होगा तो यहाँ पे जो पफ बनना चाहिए नीचे की तरफ वो पफ सही तरीके से नहीं बनता है। इसलिए यहाँ पर राउंड शेप देकर ही आपको पफ बनाना है। वैसे यहाँ पर देखें तो ये जो राउंड शेप बाहर की तरफ जो गया है वो 0.25 से भी कम है, यानी एक पॉइंट जितना ही है, लेकिन इतना पफ भी बहुत मायने रखता है। अब हमें प्रिंसेस विथ बेल्ट बनाना है, उसके बारे में समझते हैं। तो यही प्रिंसेस से हम प्रिंसेस बेल्ट बनाना सीखेंगे। अब यहाँ पर जो लाइन जा रही है वो लाइन जैसे यहाँ पर हम सीधा मार्किंग कर रहे हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप इसको सीधा ही बनाइए। अगर आपको यहाँ से इस प्रकार से क्रॉस बनाना है तो भी बना सकते हैं। इससे और भी आप राउंड देना चाहते हैं तो भी दे सकते हैं। बेल्ट को इससे कोई मतलब ही नहीं होता है। मेन चीज़ हमें समझना होता है एपेक्स पॉइंट के बाद अंडर बस्ट का लेंथ के अकॉर्डिंग ये जो पूरा जो सर्कल होता है वो नाप यहाँ पे कटना नहीं चाहिए। बाकी आप बेल्ट कहीं पर भी बना सकते हैं, इसके ऊपर भी बना सकते हैं और आप यहाँ तक भी राउंड ले सकते हैं, आप सीधा भी ले सकते हैं, आप नीचे की तरफ भी ले सकते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि यहाँ पर ये जो पार्ट है वो स्ट्रेट पार्ट होता है। तो ये बेल्ट किस प्रकार से लेना उसके लिए हमें इसका लुक समझना होता है कि पहनने के बाद उसका लुक कैसा आता है। अब नीचे की तरफ समझे तो यहाँ पर आप इस प्रकार से भी बेल्ट को कटिंग कर सकते हैं।
अब उसके बाद यहाँ पर आप गोलाई भी दे सकते हैं। आप यहाँ पर आधा इंच का गोलाई दे सकते हैं, एक इंच का गोलाई दे सकते हैं, पौना इंच का गोलाई दे सकते हैं। आपको जितना इच्छा हो उतना गोलाई दे सकते हैं। यहाँ पर अंडर बस्ट का जो राउंड सर्कल है वहाँ तक आप गोलाई दे सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर सिर्फ आधा इंच का ही नियम हो, एक इंच का ही नियम हो, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अब हम यहाँ पर एक इंच ऊपर इसको शेप बनाएंगे। अब बेल्ट बनाने के लिए यहाँ पर आपको एक चीज़ फॉलो करना होगा। जैसे यहाँ पर ये जो पहला वाला जो मार्क है वही यहाँ पर कटिंग कर लेना होता है। अब यहाँ पर अंदर की तरफ भी सेम वही करना होता है। इसके बाद यहाँ पर जो गोलाई दिया है उतना ही हमें कटिंग करना होता है। अब ये दोनों को यहाँ पर आपको मिला देना है। अब देखें तो ये एक बेल्ट बन गया है। यानी अब आपको समझ में आ जाना चाहिए कि प्रिंसेस विथ बेल्ट बनाना हो, कटोरी में बेल्ट बनाना हो, फोर टक्स या सिंगल टक्स, डबल टक्स, किसी में भी बेल्ट बनाना हो, इसी प्रकार से कटिंग होता है। तो यहाँ पर देखें सबसे पहला ये जो सीधा लाइनिंग है तो ये सीधा बेल्ट बना और उसके बाद यहाँ से ये ऊपर की तरफ मार्क किया। अगर इसको कटिंग करेंगे तो यहाँ पर सीधा है और यहाँ पर क्रॉस जाएगा। ठीक वैसे ही अगर यहाँ से क्रॉस बनाएंगे तो सीधा के साथ देखे तो वो भी कैसा लुक देता है और यहाँ भी देखे तो उसका भी लुक अलग आता है और यहाँ से पूरी गोलाई को देखे तो उसका लुक भी अलग आता है। तो ये दोनों मिला के आपको चेक करना होता है कि यहाँ पर कोना ना बने, यहाँ पर अच्छी तरह से गोलाई होना ज़रूरी है। इसलिए बेल्ट पार्ट का कटिंग करने से पहले इस प्रकार से आपको मिलाकर चेक करना होता है। आपको जिस प्रकार से प्रैक्टिस करना हो आप अलग-अलग पेपर कटिंग के अकॉर्डिंग इसको कटिंग कर लेना है और कपड़े पे बनाते रहना है और एक्सपेरिमेंट करते रहना है और एक अनुभव लेते रहना है। हम यहाँ पर इसको क्रॉस बेल्ट से कटिंग करते हैं। अब यहाँ पर इसको अलग किया तो ये प्रिंसेस पार्ट हो गया। ये प्रिंसेस पार्ट वही का वही है जो सिंपल था। अब आपको यहाँ पर देखना होता है कि एपेक्स पॉइंट के बाद ये जब जॉइंट हो तब यहाँ पर ये मिलना ज़रूरी रहता है। अब इसको भी हम कपड़े पर कटिंग करके देखते हैं। अब यहाँ पर कहाँ कहाँ मार्जिन रखा जाता है वही आपको समझना है।
अब यहाँ पर हमें बाहर की तरफ 0.25 एंड 1 पॉइंट का मार्जिन रखना है, तो उसका ही आपको मार्क कर देना है। तो इसमें यहाँ बाहर की तरफ और नीचे की तरफ मार्जिन रखना होता है, क्योंकि नीचे की तरफ हमें बेल्ट जॉइंट करना होता है। तो अब देखिए जहाँ पर हमने मार्जिन रखा है वही आपको याद रखना है कि बाहर की तरफ और नीचे की तरफ मार्जिन रखा गया है। यहाँ पर भी जो लाइनिंग दिया है उसी के अकॉर्डिंग आपको ये प्रिंसेस पार्ट को रख देना है। आप यहाँ पर पेंसिल से भी मार्क कर सकते हैं, लेकिन वीडियो में हम आपको स्केच पेन से मार्किंग करना समझा रहे हैं। आपको स्केच पेन का उपयोग नहीं करना है, बॉल पेन का उपयोग भी नहीं करना है। तो देखिए जहाँ पर एपेक्स पॉइंट का नाप हो वहाँ पर आपको इस प्रकार से मार्किंग कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पर 0.25 एंड 1 पॉइंट का मार्जिन रखना है। इस प्रकार से यहाँ पर नीचे की तरफ और यहाँ पर मार्जिन रखना है। तो इस प्रकार से ये बेल्ट पार्ट बनता है। अब यहाँ पर देखें तो यहाँ पर एक राउंड शेप दिया है जो हमने पहले कटिंग किया था। अगर आपको ये राउंड शेप नहीं चाहिए तो आप इस तरह से इसको सीधा भी कर सकते हैं, लेकिन राउंड शेप हो तो वो अच्छा फिटिंग देता है। अब यहाँ पर हुकाई के लिए अलग मार्जिन रखना है, तो एक सीधा मार्क कर दीजिए। उसके बाद 0.25 हुक का मार्जिन रखना है। अब हमें यहाँ पर इस प्रकार से रख देना है और हर जगह से जैसे बताते वैसे मार्किंग करना है। अब हमें सिर्फ ऊपर की तरफ इसमें मार्जिन रखना होता है, इसलिए 0.25 एंड 1 पॉइंट का आपको मार्किंग करके इसको कटिंग करना होता है।
और जैसे मैंने यहाँ पर बताया कि नीचे की तरफ अगर आपको शेप नहीं चाहिए तो यहाँ पर आप इसको इस प्रकार से भी कटिंग कर सकते हैं, यानी आपको जो नीचे का जो राउंड ज़्यादा नहीं चाहिए, अगर कम राउंड चाहिए तो यहाँ से भी आप कटिंग कर सकते हैं। अब जहाँ पर भी सिलाई मार्क हो वहाँ पर आपको कट कर देना है, ताकि जोड़ते वक्त इतना ही मार्जिन लेना चाहिए, वो आपको ध्यान रहे। अब देखिए ये हुकाई का मार्जिन है और ये ऊपर सिलाई का मार्जिन है। तो देखिए इस प्रकार से प्रिंसेस विथ बेल्ट का कटिंग होता है, जो बहुत ही आसान है। अब हम इसको स्टिच करके आपको बताते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए ये प्रिंसेस विथ बेल्ट यहाँ पर रेडी हो चुका है। अब नीचे की तरफ मार्जिन की तरफ देखें तो बेल्ट पार्ट ऊपर की तरफ होना चाहिए और ये प्रिंसेस पार्ट का जो जॉइंट है वो हमेशा अंदर की तरफ होना ज़रूरी है। बाहर की तरफ भी आपको रखना है तो रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको कट लगाना चाहिए। वैसे ओरिजिनल में तो ये दोनों जॉइंट को इस तरह से इसमें प्रेस लगाने के बाद इसको बनाया जाता है, लेकिन ज़्यादातर हम इसको इसी प्रकार से एक ही तरफ इसका जॉइंट गिराते इसको बनाते हैं। अब इसमें नीचे कप्स लगा के देखें तो प्रिंसेस बेल्ट का यहाँ का जो पार्ट है वो अंडर बस्ट लेंथ पूरा होता है, वहीं पर ये बेल्ट का पार्ट शुरू होना ज़रूरी है। अंडर बस्ट का जो लेंथ होता है उसके ऊपर अगर ये बेल्ट पार्ट आ जाता है तो यहाँ पर फिटिंग में प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए basic front part cutting करते वक्त हमने यहाँ पर अंडर बस्ट लेंथ का मार्किंग करना समझाया है। यह बहुत ही इम्पोर्टेंट माप है। किसी भी तरह का बेल्ट पार्ट बनाने के लिए अंडर बस्ट लेंथ का नाप होना ज़रूरी है, ताकि आपको बेल्ट वाला कोई भी कटिंग बनाने में बहुत आसान रहता है। अब हम एक और प्रिंसेस के बारे में जानते हैं, शोल्डर प्रिंसेस के बारे में समझते हैं। आप जितना भी शोल्डर रेडी रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको नाप कर देना होता है। जैसे ये कटिंग वाला नाप है और यहाँ पर ये स्टिच लाइन आएगी और ये स्टिच लाइन है, तो इन दोनों का जो आधा होता है वहीं पर आपको मार्क कर देना है।
यहाँ पर एपेक्स गैप का जो लाइन है वहीं पर आधा इंच ऊपर की तरफ आपको एक टिक मार्क कर देना है और यहीं पर आपको इसको मिला देना है। अब ये बन जाएगा शोल्डर प्रिंसेस। पहले यहाँ पर आधा इंच माइनस कटिंग कर लेना है। तो अब देखिए यहाँ पर ये बन गया शोल्डर प्रिंसेस। वैसे रखने जाए तो यह सिंगल डाट है, अगर इसको नीचे की तरफ ऐसे घुमाए गए तो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ भी डाट दिखेगा और नीचे की तरफ भी डाट दिखेगा। तो ये सिर्फ एक लुक होता है। अब हमें इन दोनों को अलग-अलग कपड़े पर कटिंग कर लेना है। यहाँ पर zero point two five and one point का मार्जिन का मार्क कर देना है और यही हमें कटिंग करना है। तो अब देखें मिडल पार्ट इस तरह से कटिंग होता है। यहाँ पर हमने सिर्फ बाहर की तरफ मार्जिन रखा है, वैसे ही आपको रखना है। जैसे समझाया ये जो लाइन है वही हमें सीधा रखना है, उसी के अकॉर्डिंग हमें कटिंग करना होता है। अब देखें तो ये शोल्डर प्रिंसेस पार्ट इस प्रकार से कटिंग होता है। अब इस प्रकार से देखें तो ये सिर्फ एक सिंगल टक्स है, जैसे जॉइंट होगा ये आपको शोल्डर प्रिंसेस नज़र में आएगा। अब इसको सिलाई करते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर इस प्रकार से शोल्डर प्रिंसेस कटिंग होता है। अब हम शोल्डर प्रिंसेस में विथ बेल्ट भी बनाना सीखते हैं। जैसे हमने प्रिंसेस बेल्ट बनाना सीखा, ठीक उसी तरह यहाँ भी बेल्ट की तरफ वही ध्यान रखना होता है कि यहाँ पर हमें सवा तीन इंच और एक पॉइंट का मार्क कर देना है। यहाँ पर सवा तीन इंच और एक पॉइंट का मार्क ऑलरेडी है, उतना ही नाप यहाँ पर हमें रखना है। अब यहाँ पर आपको एक सीधा मार्क कर देना है।
अब जैसे समझाया कि यहाँ पर अंडर बस्ट का जो ये राउंड है वो यहीं से हमें कटिंग करना है। ये कट करने के बाद आपको इस तरह से मैच करके देखना ज़रूरी है ताकि बेल्ट का शेप आपको किस प्रकार से कटिंग करना है वो समझ में आए। कभी भी यहाँ पर बेल्ट कटिंग करना हो तो अंदर की तरफ आप हमेशा गोलाई से कटिंग करें। कम से कम आधा इंच का गोलाई तो होना ज़रूरी है। आपको ये स्केल की मदद से यहाँ पर शेप करना है। कभी भी बेल्ट कटिंग करना हो तब जैसे हम समझा रहे वैसे ही आप प्रैक्टिस करें। अब यहाँ पर भी हम सिर्फ आधा इंच मार्किंग करेंगे और उसी को ही इसे मार्क करके कटिंग करेंगे। अब आप देखिए, आपको साफ-साफ नज़र आएगा कि आपको बेल्ट पार्ट का लुक किस प्रकार से चाहिए। अगर आपको यहाँ पर बेल्ट में ज़्यादा गोलाई चाहिए तो इसी प्रकार से रखते हुए आपको गोलाई का शेप करना है। हम यहाँ पर इसी प्रकार से कटिंग करेंगे। आपको जिस प्रकार से चाहिए उस हिसाब से आपको प्रैक्टिस करना है। अब आपको यहाँ पर बिल्कुल समझ में आ गया कि यहाँ पर बेल्ट पार्ट के लिए यहाँ पे कोई भी नियम नहीं होता है कि जैसे यहाँ से ढाई इंच रखो, तीन इंच रखो। अंडर बस्ट का लंबाई से ये बेल्ट पार्ट ऊपर की तरफ नहीं जाना चाहिए, उससे आप ज़्यादा नीचे भी नहीं जाए, उससे भी फिटिंग नहीं आएगा। बेल्ट का मतलब ही होता है कि जहाँ पर कस्टमर का अंडर बस्ट पूरा हो वहीं से बेल्ट की शुरुआत हो। अब इसको कटिंग कर लीजिए। तो इस प्रकार से देखेंगे तो यहाँ पर चार टुकड़े नज़र में आ रहे हैं। अब हम इसको कपड़े पर कटिंग करते हैं और समझते हैं। अब देखिए यहाँ पर बाहर की तरफ और नीचे की तरफ हमें मार्जिन रखना होता है। अब देखिए इस प्रकार से नीचे की तरफ और यहाँ साइड में हमें मार्जिन रखना होता है। अब हमें ये बेल्ट पार्ट को ज्वाइंट करना है।
ऊपर की तरफ हमें मिलाना ज़रूरी रहता है, नीचे की तरफ कम ज़्यादा हो तो यहाँ पर हम इसको शेप देकर बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, लेकिन ऊपर से हमें कम ज़्यादा नहीं करना होता है। जैसे कि यहाँ पर हम समझा रहे हैं, वैसे अगर आप नीचे की तरफ से इस पार्ट को मिलाएंगे तो यहाँ ऊपर कम ज़्यादा हो जाएगा, वैसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, इसका आपको ध्यान रखना है। इसलिए यहाँ ऊपर की तरफ से यहाँ पर मिलाकर इसको जॉइंट करें। अब जैसे यहाँ पर नीचे आपको कम लग रहा है तो यहाँ पर हम समझा रहे वैसे करना है। अब यही मार्क से मिलाते हुए हमें यहाँ पर बढ़ा देना है और कटिंग कर लेना है, ताकि यहाँ पर बेल्ट जो है नीचे की तरफ से कंप्लीट हो जाए। अब यहाँ पर हुकाई आगे की तरफ है तो एक सीधा मार्क करना है और 0.25 हुकाई का मार्जिन रखकर सीधा मार्क कर दीजिए। अब ये यहाँ पर सिलाई मार्क है। अब आपको ये उल्टी साइड है वो आदत रखना है, इस तरह से आप मार्क कर दीजिए। तो इस प्रकार से ये राउंड में यहाँ पर बेल्ट कटिंग होता है। और जैसे यहाँ पर ये जॉइंट होता है तो नीचे की तरफ भी ये राउंड शेप कटिंग होता है। इस प्रकार से ये शोल्डर प्रिंसेस कटिंग होता है। अब हम इसको जॉइंट करके समझाते हैं। अब यहाँ पर देखें तो इस प्रकार से शोल्डर प्रिंसेस विथ बेल्ट का ये कटिंग होके इस प्रकार से बनता है। तो देखिए यही शोल्डर प्रिंसेस यही सिंगल डाट से हमने कन्वर्ट करके आपको समझाया। तो इस प्रकार से आपको समझ में आ जाना चाहिए कि कोई भी ब्लाउज सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल टक्स होता है, उसके बाद उसी में से ही सारे कट कन्वर्ट होकर बनते हैं। अब इसके बाद अब हम एक और प्रिंसेस के बारे में समझेंगे। अब यहाँ पर हम नेक प्रिंसेस बनाएंगे।
अब यहाँ पर जो सीधा मार्क है ये एपेक्स पॉइंट के ऊपर से आधा इंच ऊपर आपको एक टिक मार्क कर देना है और अंदर की तरफ एक पॉइंट आप एक मार्क कर दीजिए। अब इसी को मिलाते हुए आप अंदर की तरफ एक मार्क कर दीजिए। जब ये नेक प्रिंसेस कटिंग करना हो तब यहाँ पर आप एक डाट भी दे सकते हैं और यही डाट आपको यहाँ मिला देना है। और इस प्रकार से कटिंग करने से यहाँ पर गले की तरफ प्रिंसेस में बहुत अच्छा फिटिंग आता है। अब यहाँ पर आपको कटिंग कर लेना है। हम आधा इंच तक का डाट ले सकते हैं। अब इस प्रकार से कपड़े में कटिंग करके जॉइंट करके हमें बनाना है। जैसे Shoulder princess with belt बनाया वैसे ही आप Neck princess with belt भी बना सकते हैं। ये हम सारे कट इसलिए बता रहे हैं ताकि आपके सामने किसी भी प्रकार का ब्लाउज का कट बनाना आए तब आप कॉन्फिडेंस के साथ उसको बना सके। तो यहाँ पर हुकाई का मार्जिन है और बाहर की तरफ हमें मार्जिन रखना है। अब इस तरह से सीधा लाइन रहे वैसे आपको कपड़े पर सेटिंग करके रख देना है। तो अब देखिए इस प्रकार से हमें अंदर की तरफ मार्जिन रखना है। अब देखिए यहाँ पर इस प्रकार से नेक प्रिंसेस कटिंग होता है। अब इसको जॉइंट करके हम समझते हैं। वैसे तो प्रिंसेस कटिंग बहुत सारे प्रकार के आते हैं, उनमें से हम Basic प्रिंसेस कटिंग करना सीखे। आपके पास Drafting है तो उसमें 42 साइज और 44 साइज में साइड में डाट वाला भी यहाँ पर मार्किंग किया हुआ है। जब फ्रंट पार्ट में नीचे की तरफ साढ़े तीन इंच से ज़्यादा गैप आ रहा हो तब वो ज़्यादा हिस्सा होता है वो साइड डाट में कवर किया जाता है। अगर यहाँ पर चार इंच का टक्स बनता है तो आपको आधा इंच यहाँ पर ट्रांसफ़र करना पड़ता है। जैसे हम आधा इंच यहाँ पर ट्रांसफ़र करते हैं तो यहाँ पर साढ़े तीन इंच हो जाता है। कुछ नाप में साढ़े चार इंच, पाँच इंच तक का भी टक्स आता है। तो साढ़े तीन इंच के ऊपर से जितना भी ज़्यादा नाप आ रहा हो वो ज़्यादा नाप को साइड डार्ट में लिया जाता है। इसके बारे में हम प्रैक्टिकल समझते रहेंगे और इसके पहले समझाया था। वैसे यहाँ पर हुकाई के तरफ भी एक डार्ट दिया जाता है। तो जैसे यहाँ पर हुकाई में डार्ट देते हैं तो यहाँ का जो हिस्सा है वो परफेक्ट तरीके से बैठता है। ये टक्स से फिटिंग भी बहुत अच्छा आता है। ये हुकाई का टक्स के लिए कितना नाप लेना चाहिए उसको समझते हैं। साइड डार्ट के लिए यहाँ पर जितना गैप बनता है उससे आधा इंच कम, जैसे यहाँ दो इंच है तो दो इंच में से आधा इंच कम करेंगे तो डेढ़ इंच रहेगा। अब यहाँ पर आधा इंच तक हमें डार्ट देना होता है। ये डार्ट भी प्रिंसेस ब्लाउज में दिया जाता है। जब हेल्दी बॉडी रहती है तब साइड डार्ट बहुत ज़रूरी रहता है। फिलहाल हम ब्लाउज का कट समझ रहे हैं, इसलिए यहाँ पर इसको कटिंग करके समझते हैं। ये डार्ट को इस प्रकार से लगाया जाएगा। ये डार्ट के लिए हम प्रैक्टिकल समझेंगे। ये डार्ट से भी यहाँ पर देखें तो इस प्रकार से पफ बनता है। अभी फ़िलहाल हम ब्लाउज़ में जो भी प्रकार बनते हैं उसी को ही समझना है। फिर हम स्पेशली एक ही ब्लाउज का कटिंग करेंगे, स्टिचिंग करेंगे, पहनाएंगे, उसका रिजल्ट भी देखेंगे, वैसे भी लेक्चर ज़रूर बनाएंगे। अब यहाँ पर साथ में आपको यह भी ध्यान देना है कि जैसे हमने प्रिंसेस का मार्क यहाँ पर ढाई और तीन इंच को रखते हुए मार्क किया, यानी अगर हम यहाँ से नीचे की तरफ से ये प्रिंसेस लाइन को अगर मार्क कर दे तो भी फिटिंग तो वही आएगा जो ये कटिंग में आएगा, क्योंकि यहाँ का जो पार्ट है वो तो फ्लैट ही है। लेकिन यहाँ पर हमें ये देखना होता है कि अगर इस तरीके का प्रिंसेस कटिंग करने के बाद जब कस्टमर पहनेंगे तो ये प्रिंसेस का जो कट है वो आर्मोल के अंदर चला जाएगा। तो हमें ये ध्यान में रखना होता है कि पहनने के बाद प्रिंसेस का कट कहाँ पर आ रहा है। अगर आपको आसानी से समझना हो कि यहाँ पर हमें प्रिंसेस का कट कहाँ तक ले जाना है तो मेजर टेप को शोल्डर के ऊपर रखते हुए आर्मोल की तरफ रखने के बाद यहाँ पर आपको नापना होता है कि चार इंच, साढ़े चार या पाँच इंच आपको कहाँ पर प्रिंसेस का कट देना है। तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर शोल्डर की सिलाई से मेजर टेप को रखते हुए आप यहाँ मार्क कर सकते हैं कि आपने यहाँ पर मेजर टेप लेते हुए ये डिसाइड किया हो कि ये कस्टमर की बॉडी पर मुझे पाँच इंच पर प्रिंसेस का कट रखना है, तो आप यहाँ पर शोल्डर की सिलाई पर रखते हुए पाँच इंच पर मार्क कर दे और यही मार्क के ऊपर आपको एपेक्स पॉइंट से मिलाते हुए यहाँ पर मार्क करना होता है। अगर ये वाला प्रिंसेस कट आप बना रहे तो यहाँ पर ध्यान दे, जो सिलाई है वहाँ से नापते हुए देखें तो तीन इंच ये पूरा नाप है। तो आर्मोल की तरफ से साइड की सिलाई से रखते हुए मेजर टेप को देखें तो तीन इंच कहाँ पर आ रहा है, यानी प्रिंसेस का कट है वो नीचे की तरफ आ रहा है। तो फिटिंग तो ये तीनों में सेम ही होगा, इसलिए हमें यहाँ पर यह ध्यान देना होता है कि कटिंग भी सही हो, फिटिंग भी सही हो और लुक वाइज भी सही हो। अगर यहाँ से ऊपर की तरफ मैं मार्क करके प्रिंसेस शेप देता हूँ तो देखिए यहाँ पर प्रिंसेस का जो शेप है बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ आ जाएगा। फिटिंग तो सही रहेगा लेकिन इसका जो लुक है वो सही नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ का खुद को प्रैक्टिस करके अनुभव करना पड़ता है। आपको अपना खुद का ब्लाउज़ बनाना है या फिर आपके घर के सदस्य का ब्लाउज़ बनाना है और ख़ुद अनुभव करना है। जब आप ये अनुभव कर लेंगे तभी आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आपको किस प्रकार से प्रिंसेस कट देना है और कहाँ से उसका मार्क करना है। अब हम एक और प्रिंसेस के बारे में जानते हैं जिसमें आर्मोल में टक्स लेकर प्रिंसेस कटिंग बनाया जाता है। ये रेगुलर मार्क और यहाँ पर एपेक्स पॉइंट से एक इंच ऊपर ये सीधा मार्क, इस तरह से सीधा लाइन करके यहाँ पर एक पॉइंट इधर और उधर ऐसे मार्क करते हुए इस तरह से आर्मोल में टक्स लगाते हुए प्रिंसेस शेप कटिंग किया जाता है। जैसे यहाँ पर टक्स लगता है तब आर्मोल लंबाई में भी कुछ चेंजेस करना पड़ता है। जब अपर चेस्ट और मेन चेस्ट में ज़्यादा डिफरेंस हो तब इस प्रकार का आर्मोल में टक्स लगाकर प्रिंसेस कटिंग किया जाता है। वैसे आप किसी भी माप में आर्मोल में टक्स लगाकर प्रिंसेस कटिंग करते हैं तो बहुत अच्छा फिटिंग आता है। इसके बारे में हम स्पेशली वीडियो में समझेंगे।
यहाँ पर हमने जो भी समझाया वो सब प्रिंसेस का आपको खुद प्रैक्टिस करना है। आपने Drafting लिया है, उसमें 28 से 44 साइज दिया हुआ है। सभी का फ्रंट पार्ट का कॉपी करके ज़्यादा से ज़्यादा पेपर कटिंग करके सभी में इस तरह का कटिंग करने की प्रैक्टिस करें। नेक्स्ट लेक्चर में हम एक नया कटिंग करेंगे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।